Goa से एक ऐसी वारदात सामने आई है जिसे सुनकर ही आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। यहां एक मां ने अपने ही चार साल के बेटे को मौत के घाट उतार दिया। दरअसल उनतालीस साल की Suchana Seth, जो बेंगलुरु में एक एआई स्टार्टअप कंपनी की CEO हैं, उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोप है कि उन्होंने अपने चार साल के बेटे की हत्या करने के बाद उसका शव एक बैग में रखकर वो Karnataka भाग गई थी। हालांकि पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। CEO ने अपने बेटे के साथ 6 जनवरी को उत्तरी Goa के सिंक्वेरियम होटल में चेक इन किया था। 8 जनवरी यानी सोमवार की सुबह उन्होंने चेकआउट किया तो उनका बेटा साथ नहीं था। हालांकि कर्मचारियों ने उस वक्त ज्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब कर्मचारी Suchana Seth के होटल के बाहर निकलने के बाद कमरे की सफाई करने के लिए उनके कमरे में गए तो चादरों पर खून के धब्बे दिखाई दिए, जिसके बाद होटल मैनेजमेंट ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस भी तत्काल एक्टिव हो गई। Goa पुलिस के इनपुट पर Karnataka पुलिस ने कातिल मां Suchana Seth को चित्रदुर्ग से गिरफ्तार किया। उसने टैक्सी में बेटे का शव बैग में छिपाकर रखा था। कलंगुट पुलिस थाने के इंस्पेक्टर परेश नाइक ने कहा कि सेठ ने होटल में चेक इन करते समय बेंगलुरु का पता दिया था, इसलिए Karnataka पुलिस को अलर्ट किया गया था। पुलिस ने बताया कि CEO Suchana Seth ने अपने बेटे की धारदार हथियार से हत्या कर दी। इसके बाद होटल मैनेजमेंट से बेंगलुरु वापस जाने के लिए टैक्सी का इंतजाम करने के लिए कहा था। उसने इस बात पर जोर दिया कि वो बाय रोड बेंगलुरु जाना चाहती है। सीसीटीवी फुटेज में भी वह अकेले ही होटल से बाहर निकलती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि पूछताछ में Suchana Seth ने यह नहीं बताया कि उसने अपने बेटे को क्यों मारा और फिलहाल इसका मकसद पता नहीं चल पाया है। उम्मीद है आज की हमारी ये क्राइम स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अगर आप ऐसे ही क्राइम की खबरें देखना चाहते हैं तो india tv Crime Alert को जरूर सब्सक्राइब करें।